हेलो फ्रेंड्स नमस्कार मैं देनी आज आप के लाई हूं स्मिंग बैग जैसा कि आप देख रहे हैं यह रेक्टरंगलर शेप में हैं और इसमें किनारे हमने पॉम-पॉम लगा रखी है और यह पॉम-पॉम हमने फैबरिक ब्लूस लगाई है इसको मैंने सीला नहीं है और स पॉम-पॉकेट नहीं है तो यह पॉकेट तो हमारी जिप की है और इसमें एक पॉकेट सिंपल हमने दी है अलग से इसमें हमारी जिप नहीं है और इसमें काफी स्पेस है, तो आये चलिए देखते हैं कि हमें इसको कैसे बनाना है, और आज का स्लिंग बैग बनाने के लिए हमें चाहिए 8 x 10 का 2-Piece कुल्टेट, जो हमारा इस तरह से 2-Piece होगा, उसके बार चाहिए 4 x 8 के 2-Piece कुल्टेट, जो इस तरह से होगे, और उसके साथ हमें चाहिए, जो 8 x 10 का 2-Piece कुल्टेट है, उसके साथ 2-Piece प्लेट भी हमें चाहिए होगा, जो इस तरह से हमने लिया है, ब्लैक के साथ, रट मैचिंग करके, और 8 x 9 का 1-Piece प्लेट होगा, यह भी सेम कलर में है, फिर है 6 x 8 का 1-Piece प्लेट, सेम कलर में इसी इस तरह से, जिप 8 x 5-Piece जो इस तरह से होगी, यह सेम साइज में हैं सारी, 8 inch की रणर चाहिए होगे, 5-Piece और पंपं चाहिए होगे, इस तरह से, आप कलर फिल भी है सकते हैं, और थोड़ी सी हमें, पाइपिन चाहिए होगी, जो स्लिंग बैक की बैल्ट और पाइपिन लगाने के काम आएगी, थोड़ी ज़्यादा पाइपिन हमें चाहिए होगी, तो चलिए अब इसको हम बनाना शुरू करते हैं तो सबसे परले हम तयारे शुरू करते हैं, तो जितने हमारे कुल्टेट पीस हैं उनको हम लेंगे, और यह जो हमने बॉर्डर लगा रखा है, यहां से हम तरीब, त्री इंच डाउन जाकरके निशान लगाएंगे, यह त्री इंच डाउन पर हमारा निशान है, इसको हम यहां से कट करेंगे, और इसमें एट इंच की जो जिप है हमारी उसको लगा देंगे, जो पीस कट किया था उसको इसमें जोड़ देंगे, पजने झाएंगे, बन्सें खिए निए पज़, झाने माएंगे, और इसी तरह जो दूसरा पाथ है उसको भी त्रेंच डाउन पर कट करेंगे और जिप लगा देंगे प्रूबम्टबमटटब करी करेंगे इसके बाद हम ये 4x8 का दूसरा पीस लेंगे इसमें भी जिप लगाएंगे कोई भी एक पीस लेंगे इसमें जिप रखेंगे और इसके साथ एक हब ये कवर रखेंगे इस तरह से और अब इसके बाद हम चोटा पीस लेंगे इसके पीछे एक पीस लगाएंगे तो इसको हमें इस कपड़े पर उल्टा रखना है इस तरह से और इस कपड़े को पाइपीन की तरह यहाँ पर इस तरह से दिखना चाहिए इतना महिन मोंके स्कुषीधा सिर लेना है और जब दूसरा 4x8 का हम पीस में जिप लगाएंगे तो इसको हम थोड़ा सा यह जितना हमारा ब्लैक पोशन दिख रहा है वन इंच का इसको हम कर्ट कर देंगे क्योंकि हमारे बैक की टोटल लंबाई 10 इंच है और यह भी फोर ले लिया हमने वह भी फोर ले लिया तो तीनों पीस मिल करके उसकी हाइट बढ़ जाएगी क्योंकि जिप भी लग रही है तो जो एक पीस है कोई भी एक पीस ले लेंगे उसको हम यहां से कट करने के बाद तब इसमें जिप लगाएगे पीस में जो लाइनिंग का कप्टा है और इसमें जो लाइनिंग का कप्टा है इसको इसको इससे लगाना है कि पईपिन का शेप आजाएगे इससे लगाएगे और इसी जिप पर से इस कपड़े को हल्का सा इस तरफ से मोर देंगी नीचे लाइनिंग भी आ जाएगी उपर पाइपिन भी आ जाएगी और अब इस पीस को हम किसी भी एक पीस पर यहाँ पर रखेंगे यह बीच वाले पर कहीं नहीं रखना है यह दोनों बार्डर उपर ही रहेंगे बीच में एक साइड हमारा यह है एक साइड यह है और इसको किसी भी साइड में इस तरह से रखेंगे और तीन तरफ से इसको हम सिल देंगे इधर हमें नहीं सिलना है इसको मिलाते हुए सिल देंगे और इसको सिलने से पहले जो यह पीस है हमारा जो दूसरा हमने 4-8 का तियार किया था इसको हम यहां पर लगा देते हैं इसमें हम इसको इस तरह से लगा देंगे थोड़ा सा पाइपिन का लुक आना चाहिए कि आना अची हुआ का आना इसको भीटा शाल जाब एकार दुए घर भी वुए सिलन आजेंगे तरहाता इसको हमने अब इसकोई डंगेेंगें अब इसको जो इसके साथ जो पीस लगा था इसको इसके साथ लाकर तिन तरब से सिल देंगे पहले इसकी हम तियारी कर देंगे इससे इसको तिनों साइट से सिलने के बाद अब हम पूरा प्रीस लेंगे और सबको एक साथ फोल्ड करेंगे। इसदों यह हमारा सारी लाइंग इधर आ जाएंगे इस तरह से यह लाइंडिन आ गए, दूसरी लाइंडिन यह आ गई और यह यहां, यह सेंटर वाली जिप को बराबर से रखते हुए, सारी लाइनिंग एक साथ करनी है, सारे कुल्टिट पीस एक साथ लेने हैं, और यह जो हमने त्यार किया था, यह पीस, इसको यहां पर रखेंगे इस जिप के नीचे, और सब को अब हमें एक साथ सिल देना है कोई भी पीस हमारा अंदर छूटना नहीं जाएगे, इस तरह से बराबर रखेंगे, हमें इसको तीन साइड से सिल देना है और इसमें हमारी कई लेयर हो गई है, इसलिए बहुत आराम से मशीन चलानी है आर इसमें हम तुर पले, फिनिश देना है और अब हम पाइपिन लगाना शुरू करेंगे पाइपिन लगाने के लिए सबसे पहले हमें इसका बॉटम त्यार करना होगा बॉटम को हम पहले अलग से पाइपिन से कवर करेंगे और अब हम पाइपिन की लेंद को हमें शुरू करेंगे 70 इंच लेना है 70 इंच लेने के लिए परले इसको हम मेजर्मेंट करेंगे जिसे की छोटी बड़ी ना होने पाएपिन इस तरह से पुरा मेजर्मेंट कर लेंगे यह हमारी 60 है थोड़ी सी कम है इसमें भी हमें और पाइपे जोड़ने होने क्योंकि हमें 70 इंच ही चाहिए यह मेरे पाइपिन और है इसको हम चोड़ लेते हैं क्योंकि 10 इंच हमारा इधर 10 इंच इधर हो जाएगा बाकी जो पाइपिन लगेगी जो डोरी लगेगी जिसको हम बैल्ट बनाएगे वह हमारा 50 इंच काएगा इसलिए हमको 70 इंच चाहिए अब इसको फिर से मेजर करते हैं इंचे टेप लेंगे इससे ना बेंगे यह हमारा 60 इंच आ गया और यहां से फिर हम लेंगे 10 इंच यह हमारा 10 इंच आ गया और उसमें एक इंच और बढ़ा लेंगे क्योंकि हमें नीचे लॉक सिस्टम भी करना होगा यह हमारी फाइल होगे अब इसको हम इस साइड से जोड़ना शुरू करेंगे बाटम से जोड़ना शुरू करेंगे यह जो हमारा बाटम है इधा से जोड़ना शुरू करेंगे और लॉक सिस्टम के लिए हाफ इंच बाहर कर देंगे जोड़ने के बाट इसको हम इहापर लॉक करेंगे जोड़ी जोड़ी पापिन ही रखनी है तब ही इसकी लुकिंग आए पी डबल से लाई और अब इसमें हम पापिन लगाना शुरू करेंगे और इसी यह जो पापिन है यहाँ पर जब हमने इसको यहाँ पर सिला तो यह अपने आप यहाँ पर फोल्ड हो रही है बस इसी को जब यहाँ पर हम फोल्ड करेंगे इस तरह से तो यह हमारी पूरी दोरी तयार हो जाएगी और इसी को हमें पूरा सिलते जाना है और यहां उपर आफ्री पर डबल बाशिए अभी हमारे दोरी बनने शुरूर हो गए अपना सेले के पाथ आफ इसको हम नापट जिस तरख भी पाइपिन लगाएंगे, दोरी को इस तरह से रखेंगे, और पर इसको लॉक सिस्टम के लिए थोड़ा से छोड़ते हुए जोड़ेंगे. रखने के युए कहुए कर एंगे एंगो लॉक वाइबो अप्रियर्णा कुएी ऱ जर ऴॉक कर निए भीले थे उड़िया से लब कर एंगो कि ऱवबभ़ 심गा। कर दो फिर दो फूल शोंने खाई थाई, तो फिर खौदा हम लाई टे खराज़भ लुबाऊँ झीज़ लगंगा होगा हॉट, पिर्चा चालोगा हॉटÁं हो झालोगा हॉट कि मैं अचालोगा छैंगे लाँ, उलच और इसी तरह ये दूसरे साइट का भियां कम्प्लेट कर देने हैं और इस तरह से कम समय में ज्यादा पॉकेट लेकर के और एक स्लिंग भैग पैयाब हो गया तो फाइनल में आपको पॉकेट दिखाती हम यह हमारी डोरी एक पॉकेट यह है एक पॉकेट बड़ी यह है फिर प्रंट में एक पॉकेट यह है और एक हमने बिना जिप की पॉकेट दी है जो काफी अच्छी डहराई में है और सेम साइज में दूसरी पॉकेट भी है यहाँ पर फिर हमारी आखरी पॉकेट यह है छोती कर लें आप चाहे तो इसी तरह रहने ही दए और नए तो इस तरह से थोड़े पॉम पॉम ले ले और इसको जो हे सामने की तरफ के बद फैबरिक ग्लू लगाते वे फैबरिक ग्लू थोड़ी अच्छी मात्रा में रखें ताकि इसकी पकड मजबूत हो और इस तरह से रखते और आप चाहें तो इसमें टांका भी लगा सकती है फैबरिक ग्लू ना लगा करके इस तरह से इसको पूरा और फैबरिक ग्लू इसलिए कि अगर कभी वाश किया जाए तो ये छूटता नहीं है इसलिए इसको फैबरिक ग्लू ही कहते हैं और ये इसी के लिए खास दोर पर आता है इन्हीं सब कामों के लिए और इस तरह से ये हमारा बर कम्प्रीट हो गया है उमीद है आपको पसंबाए होगा लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें नंदनी फूर कुछने लेके मिले दी नमस्कार